हुआ है है गाइस विल्कम बेक टो आवर चैनल प्रोमोट ब्लॉक्स में और एक बाड़ आप सभी का स्वागत है मैं फिलाल अभी पिहार में हूँ अभी यह जो हमारे बाबा थे और मैं अभी रोड में हूँ तो गाइस ही देख रहे हैं यह हमारा परलाजपूर का चोक है हम मार्केट नहीं मतलब मार्केट ही बोल सकते हैं यहां कुछ दुकान बगेरा है और मैं आज जब भी जा रहा हूं मार्केट फिलाल बजार करने को आए चलते हैं पुड़ा गाउं-गाउं वाला फिलिंग है तो इसमें इधर में लेकिन मैं गाउं का टीन से नहीं बोल रहा मार्केट बाद में दिखाते हैं आपको सबसे पहले स्कूल दिखाते हैं यह परलातपूर स्कूल है स्कूल का नाम पता नहीं मुझे नया नया हूं तो नाम पता नहीं है और अजस अभी इविनिंग में निकला हूं तो ऐसे आज कुछ घुमने निकला हूं कुछ दुंदल दिखाई दे रहा होगा आपको पता नहीं क्या होगा आगे चलते हैं आपको तरवरा का भी एक बार चोग दिखाते हैं आगे जाके और ऐसा कुछ दिख रहा है हमारा तरवरा जस हम लोग अभी तरवरा एंटर कर चुके हैं और यहां भी कुछ हार्डवेर का दुकान है यह और मैं अभी जा रहा हूँ कपरा लेने को तो कपरा लेते हैं फिर आपसे मिलते हैं चलिए आपको दिखाते हैं आज तरावरा का तरावरा गाहों का एक जलक दिखाते हैं चलिए चलते रहिए हमारे साथ बने रहिए यहां से है न आप सिधे चल जाईएगा तो आपको धिरन पट्टी मिल जाएगा आप वहाँ पी एन ऐसा कुछ बोल के मॉल खुला है न या तो मॉल दिखाने का भी कोशिस करूँगा आप सबको एक दिन फिलाल तो अभी जा रहा हूँ इधर देखिए जगड़ा हो रहा है देखिए ये सब जगड़ा होते रहता है गाउं में बिहार है ये ये बिहार है बिहार में हर घर में हर घर में कभी न कभी जगड़ा होते ही रहता है अच्छा ये धुंदला धुंदला क्यों आ रहे है अब और धुंदला हो गया केमरा में मड़ा खड़ाब हो गया कि one plus कहला और ये है कुछ तरवडा का मार्केट इनको देखिए इनको देखिए बिन्दास रस्ता पार कर रहे हैं कोई टेंशन फिकर नहीं है बस रस्ता पार करना है ये तरवडा का चोक है और आगे से गाड़ी आपर मार के आ रहा है देखिए और यहीं पे हमारा काम है बट जहां काम है वो दुकान बंद है इधर यह देखिए वो जो टेलर का दुकान है वो बंद है तो यहां से यूटन लेना होगा मेरे तो आईए यहां से यूटन लेते हुए सिधे पलातपुर्चोग चलते है आप सोच रहे होंगे मैं कावासा की निंजा ने तो कावासा की निंजा में हुँगा बट यह है मेरा आर वन फाइब आर वन फाइब का मजा लेते हुए जा रहा हूँ मैं क्या कवे मुणा यह ऐसा कुछ दिखता है अभी बहुत दिनों से ब्लोग बनाना बन था क्योंकि टाइम नहीं मिलता था तो आज कोशिस किया हूँ कि एक ब्लोग अपना गाओं का और मार्केट का दे सकूँ साम हो चुका है बट यहां जगरा चालू है यह देखिए और यह कुछ हाडवेर का दुकान है आइए चलते हैं और आप शको पलातपूर का चोक भी दिखाते हैं सब कुछ मिल जाता है सब कुछ मिल जाता है यहां तरवरा में और पलादपुर चोक में तो पलादपुर में यह आपको मिलते हैं चली आगे चलते हैं यह रहा और मेरा और फिप्टिन फिलाल का और अभी आप सबको दिखाता हूँ परलागपूर का थोड़ा मार्केट एक जलक आईए चलते हैं अंधेरा हो चुपने हैं पर पटल कैसे हैं आई टमाटर यहाँ सब्जी का जो दामेन बहुत सस्ता है गाई करेला करेला 30 रुपे बीस रुपे करेला तीता घरेला यह देखी बीस रुपे दे रहे हैं और यहां ऐसा कुछ पुरा जगा में बिटता हैं तो आए मुझे शरी मिर्चा ही लेना है मिर्चा खड़ित लेता हूँ उसके बाद फिर निकलता हूँ घर के और कि यह रहा है आम कई से हैं आम कोण आम है कि सुपकुल आम एकटी रूपीस और यहां पर एकशन चारों तरफ बचार ही बचार बेठा हुए रेट तो सब सेमी है यहां बैगन है आलू है आलू साइद 18 रूपय किलो है और यहां पर प्याज वगेरा है कथी लिम्बू मिर्चाई कैसे ही किलो किलो 70 रूपीस किलो मिर्चाई गाई तो मैं आधा किलो ले लेता हूँ अधा किलो देता हूँ और यहां प्याज भी रखा हुआ है आलू है और यह से हमारे वहां कुंदुरी कहते हैं आपको एक बार मॉर्निंग में भी दिखाऊंगा यहां यहां पेठिया लगता है यहां पेठिया हमारे यहां पेठिया बोलते और ऐसे डेली मार्केट जो ओविकली मार्केट जो अधा आप पेल कई से आपकी सौर्वी है सौर में देड़ किलो दे रहे हैं और यह सो रुपया में एक किलो चाह देखी इतना सस्ता है यहां हमारे वहां बहुत महहां बिगरी होते हैं और यहां मैं कुछ सुलेने के लिए रुका हुआ हूँ कि दूछे मिठाई रखता हुगा है यहां यह है कुछ से असा दिखता है दिखता हुआ है मौसा ले लिया हूँ अब चलता हूँ घर तो गाइस वीडियो को यह पर समाप करते हैं ठेंक्स पूर वाचिंग प्रमोट ब्लोग जे इन जे भारत जे बिया